ताल, बॉर्डर, हलचल, हंगामा, गांधी my father, race, दिल चाहता है जैसी कई फिल्मों में नजर आए अक्षय खन्ना को बॉलीवुड का सबसे अंडररेटेड एक्टर कहे तो गलत नहीं होगा। इन्होंने अपने अभिनय से दर्शकों के दिलों में गहरी छाप छोड़ी, लेकिन हमेशा इन्हें कम आंका गया। कई बार फिल्मों से दूर रहे और हर बार जॉनर बदल कर वापसी की, वो भी दमदार अंदाज में। इनके एक्टिंग के अलावा इनके बोल्ड लुक की भी चर्चा खूब हुई। हीरो बने अक्षय का बोल्ड लुक जितना दर्शकों को खटकता था, उससे कहीं ज्यादा बड़ी चिंता का विषय ये लुक खुद अक्षय के लिए था। 19 से 20 साल की उम्र में बाल झड़ने से अक्षय खन्ना बुरी तरह टूट गए थे। इनका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी लगभग खत्म हो गया था, लेकिन अक्षय ने कभी इसे छिपाने की कोशिश नहीं की। 48 साल के हो चुके अक्षय आज भी बॉलीवुड के मोस्ट एलिजिबल बैचलर्स की लिस्ट में है। ना इन्होंने शादी की ना करना चाहते हैं। ये बात भी और है कि उनका नाम करिश्मा कपूर, तारा शर्मा जैसे एक्ट्रेस से जुड़ा। बचपन में की थी करण जौहर से बदतमीजी। 28 मार्च 1975 को मुंबई में जन्मे अक्षय खन्ना 80 के दशक के स्टार vinod khanna के छोटे बेटे हैं। इन्होंने बॉम्बे इंटरनेशनल स्कूल और लॉरेंस स्कूल लवडेल ऊटी से पढ़ाई पूरी की। अक्षय पढ़ाई में कमजोर थे, लेकिन स्पोर्ट्स में माहिर थे। अक्षय और करण जौहर साउथ बॉम्बे में पड़ोसी हुआ करते थे और एक ही बैडमिंटन कोर्ट में खेला करते थे। अक्षय बैडमिंटन अच्छा खेलते थे, जबकि पड़ोस में रहने वाले करण बेहद खराब खेलते थे। Coffee with Karan chat show में करण जौहर ने खुलासा किया था कि बचपन में अक्षय बैडमिंटन कोर्ट में आते ही करण की तरफ इशारा करते हुए गुस्से से कहते थे, तुम कोर्ट से बाहर निकलो। करण बचपन में सीधे साधे थे तो वो बिना आपत्ति जताए सीधे बाहर निकल जाते थे। करण ने बताया कि अक्षय उनसे बहुत रूड बिहेव करते थे। फेल होने के डर से नहीं दिया था एग्जाम। अक्षय खन्ना को कभी भी पढ़ाई में दिलचस्पी नहीं रही। 17 साल की उम्र में अक्षय खन्ना ने सिर्फ इसलिए कॉलेज का एग्जाम नहीं दिया क्योंकि वो जानते थे कि वो फेल हो जाएंगे। अक्षय ने एग्जाम को नहीं दिया, लेकिन उन्हें फेल होने से ज्यादा डर इस बात का था कि वो घर पर ये कैसे बताएंगे। अक्षय महीनों तक पिता vinod khanna को सच्चाई बताने की हिम्मत नहीं जुटा पाए और उन्हें पढ़ाई छोड़नी पड़ी। एक दिन हिम्मत करके उन्होंने पिता को सच बता दिया तो उन्हें खूब डांट पड़ी, लेकिन आखिरकार उनके पिता मान गए। इसी समय ये बात तय हुई कि अक्षय फिल्मों में करियर बनाएंगे। 22 साल में हीरो बने बिपाशा ने ठुकरा दी थी फिल्म। अक्षय खन्ना ने 1947 में रिलीज हुई फिल्म हिमालय पुत्र से बॉलीवुड डेब्यू किया था। ये फिल्म उन्हें इसलिए मिली क्योंकि उनके पिता vinod khanna के इसमें पैसे लगे थे। vinod khanna फिल्म शुरू होने से पहले Godrej Cinthol super model contest के जज थे। इस कॉन्टेस्ट में बिपाशा बसु ने जीत हासिल की थी। उस समय वो फिल्मों में नहीं आई थी। vinod khanna ने बिपाशा का हुनर पहचानते हुए उन्हें हिमालय पुत्र का ऑफर दिया, लेकिन उस वक्त बिपाशा ने ये ऑफर ठुकरा दिया। बिपाशा को लगता था कि वो हीरोइन बनने के लिए बहुत छोटी है।
बिपाशा के इनकार के बाद अंजला झावेरी ने उनकी जगह अक्षय खन्ना के साथ डेब्यू किया था। हिट फ्लॉप फ़िल्मों के नाम रहा एक्टिंग करियर। हिमालय पुत्र बॉक्स ऑफ़िस पर कोई खास कमाल नहीं दिखा पाई, लेकिन इसके लिए अक्षय को बेस्ट मेल डेब्यू एक्टर के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड मिला। आगे अक्षय बॉर्डर लावारिस, आ अब लौट चले जैसी फ़िल्मों में नज़र आए, लेकिन ये फ़िल्में उनके लिए फ़ायदेमंद साबित नहीं हुई। 1999 में हिट फ़िल्म ताल से अक्षय को पॉपुलैरिटी मिलने लगी। 1999 में ही अक्षय की दहक भी फ्लॉप हो गई और उन्होंने एक साल का ब्रेक ले लिया। 2001 की दिल चाहता है से इनकी दमदार वापसी एक बार फिर हुई। आगे इन्होंने रेस, आपकी खातिर, गांधी, my father, गली गली चोर है जैसी फ़िल्में की। ताल की शूटिंग में सोने के लिए करवाया था अनिल को इंतज़ार। फ़िल्म ताल में अक्षय खन्ना, अनिल कपूर और ऐश्वर्या राय लीड रोल में थे। एक दिन अनिल शूटिंग के लिए सेट पर समय पर पहुँच गए, लेकिन अक्षय का अता पता नहीं था। घंटों बाद अक्षय सेट पर आए और उन्होंने बिना झिझक सबसे कहा कि वो सोते रह गए, इसलिए टाइम पर नहीं आ सके। कुछ लोग उनसे नाराज़ भी हुए, लेकिन अनिल कपूर को उनकी ईमानदारी खूब पसंद आई। कम उम्र में बाल झड़ने से परेशान रहने लगे थे। बाल झड़ने की दिक्कत अक्षय के साथ 19 साल की उम्र से ही शुरू हो गई थी। इससे उनका आत्मविश्वास डवाडोल हो गया था। एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि एक एक्टर के लिए उसका लुक सबसे ज़्यादा मायने रखता है, ठीक वैसे ही जैसे किसी फुटबॉलर के लिए उनके पैर। बाल झड़ने के बावजूद अक्षय ने कभी दूसरे अभिनेताओं की तरह विग या पैच लगाने के बारे में नहीं सोचा। समय के साथ साथ अक्षय ने अपनी कमी को भी अपना लिया। आज अक्षय का बोल्ड लुक ही उनका आइकॉनिक लुक है। करिश्मा कपूर से होने वाली थी शादी। करिश्मा कपूर के पिता रणधीर कपूर चाहते थे कि उनकी बेटी की शादी उनके करीबी दोस्त vinod khanna के बेटे अक्षय खन्ना से हो जाए। ये प्रस्ताव उन्होंने vinod khanna को दिया तो वो मान भी गए। दोनों ने शादी तय कर ली, लेकिन जैसे ही ये बात करिश्मा की मां बबीता तक पहुँची तो उन्होंने इनकार कर दिया। बबीता के इनकार के बाद दोनों की शादी टूट गई। तारा शर्मा को डेट कर चुके हैं अक्षय खन्ना। अक्षय एक समय साया फेम एक्ट्रेस तारा शर्मा के साथ रिलेशनशिप में थे। अक्षय अपनी प्राइवेट लाइफ को मीडिया से हमेशा दूर रखते हैं। हालाँकि जब वो कॉफी विद करण के दूसरे सीजन में पहुँचे तो उन्होंने अपने रिश्ते पर खुलकर बात की। रिपोर्ट्स की माने तो अक्षय खन्ना और तारा के ब्रेकअप का कारण जॉन अब्राहम थे। तारा ने जॉन के लिए अक्षय से रिश्ता तोड़ लिया था। ज़िंदगी भर कुंवारे रहना चाहते हैं अक्षय खन्ना। अक्षय खन्ना 48 साल की उम्र में भी अनमैरिड हैं और वो भविष्य में कभी शादी नहीं करना चाहते। अक्षय कहते हैं कि वो सिंगल लाइफ एंजॉय करते हैं और उन्हें बच्चों में कोई भी दिलचस्पी नहीं है। कभी जयललिता को डेट करना चाहते थे अक्षय। सिमी ग्रेवाल के चैट शो में अक्षय ने खुलासा किया कि वो तमिलनाडु की पूर्व सीएम और दिवंगत जयललिता को डेट करना चाहते थे। अक्षय ने बताया कि उनमें कई खूबियाँ हैं जो उन्हें आकर्षित करती थी। आमिर की वजह से हाथ से निकली थी तारे जमीन पर। तारे जमीन पर आमिर खान के करियर की सबसे बेहतरीन फ़िल्मों में से एक है। हालाँकि आमिर से पहले ये फ़िल्म अक्षय को मिली थी, दरअसल प्रोड्यूसर अमोल गुप्ते अक्षय को फिल्म में टीचर राम निकुंज का रोल देना चाहते थे, लेकिन उनकी सीधी बातचीत नहीं थी। एक दिन प्रोड्यूसर आमिर से मिले तो उनसे कहा कि अक्षय खन्ना से मुलाकात करवा दो, क्योंकि दिल चाहता है के बाद अक्षय आमिर दोस्त थे। आमिर ने प्रोड्यूसर से कहा कि जब तक मैं खुद फिल्म को पसंद ना करूं तो मैं किसी और को उस फिल्म के लिए सलाह कैसे दे सकता हूं। ये सुनने के बाद प्रोड्यूसर ने आमिर को वो स्क्रिप्ट सुनाई तो आमिर को इतनी पसंद आई कि उन्होंने खुद रोल करने की बात कही। यही अक्षय का पत्ता कट गया और आमिर को फिल्म मिल गई। चार साल के ब्रेक के बाद बन गए साइड हीरो। 2012 से 2016 तक इंडस्ट्री से दूर रहे अक्षय ने फिल्म ढिशुम से कमबैक किया। इसके बाद इन्हें लगातार मॉम, इत्तेफाक, सेक्शन 375 जैसी फिल्में मिलने लगी। 2022 में रिलीज हुई दृश्यम 2 में अक्षय के रोल को खूब सराहा गया। तो कैसी लगी आपको हमारी पेशकश, कमेंट करके जरूर बताइएगा।